नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके किचन में, जहां हम बनाने जा रहे हैं एक ऐसी डिश जो नाश्ते की जान है और लंच का ताज है। जी हां, हम बनाने जा रहे हैं आलू पराठा। तो चलिए बिना देर के रेसिपी शुरू करते हैं। सबसे पहले हम दो कप गेहूं का आटा लेंगे, उसमें एक कप बेसन, थोड़ा सा नमक डाल के धीरे धीरे पानी डालते हुए एकदम सॉफ्ट सा डो तैयार कर लेंगे। डो ऐसा होना चाहिए कि आपके पराठे जो है वो एकदम नरम और लाजवाब बने। अब इस आटे पे थोड़ा सा घी लगाकर हम इसे 10 से 15 मिनट के लिए रेस्ट पे रखेंगे। अब बारी है आलू की स्टफिंग तैयार करने की। तो चार से पाँच बॉयल आलू को हम मैश कर लेंगे या इसे आप ग्रेट भी कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इसे ग्रेट कर रही हूँ। आलू को ग्रेट करने के बाद हम इसमें एक टेबल स्पून धनिया पाउडर, एक table spoon red chilli powder, एक टेबल स्पून जीरा पाउडर, एक टेबल स्पून गरम मसाला, एक टेबल स्पून आमचूर पाउडर, अदरक लहसुन और हरी मिर्च का पेस्ट, जीरा नमक डालकर मिक्स कर लेंगे और इसमें एक टेबल स्पून हम कसूरी मेथी को ऐड करेंगे। इससे हमारे जो स्टफिंग है उसमें अच्छा फ्लेवर आएगा। इसे अच्छे से मिक्स करके स्टफिंग को तैयार कर लेंगे। तो देखिए आटा बिल्कुल सॉफ्ट होना चाहिए। अब आटे से हम छोटी छोटी लोइयां बनाएंगे, उसमें से एक लोई को लेंगे, उसे हल्का सा सूखे आटे में डिप करेंगे और बेलन से उसे थोड़ा सा बेल लेंगे और इसे हम गोल गोल कटोरी के शेप में बनाएंगे और इसके अंदर स्टफिंग को फिल करेंगे और चारों तरफ से घुमाते हुए घुमाते हुए चारों तरफ से घुमाते हुए हम लोई को सील कर लेंगे और अच्छे से फिक्स करते हुए चारों तरफ से बंद कर लेंगे और जो एक्स्ट्रा आटा रहेगा उसे हम कट करके निकाल के अलग कर देंगे। अब इसे हम धीरे धीरे गोल शेप में पराठा बनाकर तैयार करेंगे। थोड़ा सा सूखा आटा लगाएंगे और बेलन को बिल्कुल हल्के हाथों से चलाते हुए और इसे पराठा बेलेंगे। तो देखिए पराठा एकदम गोल बना के बेल के मैं तैयार कर ली हूँ। तो पराठा तैयार हो चुका है। तो अब हम गर्म तवे पर पराठे को डाल देंगे और दोनों तरफ से हल्का गोल्डन ब्राउन होने तक सेकेंगे। फिर हम इसमें घी या फिर तेल लगाकर दोनों तरफ से अच्छे से सेकेंगे ताकि जो पराठा है बाहर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट बने। तो लीजिए तैयार है हमारा गर्मा गर्म आलू पराठा। इसे दही, मक्खन या फिर अचार के साथ परोसे। अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और मुझे कमेंट में बताएं कि आपको रेसिपी कैसी लगी।